नमस्कार, Jharkhand samachar में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताजा मुख्य खबरों को। जेएसएससी पेपर लीक मामले में भागलपुर नवादा से गिरफ्तारी, दोनों ने इन्वेस्ट किए थे डेढ़ करोड़ रुपए, अब तक पांच हुआ अरेस्ट, एसआईटी के हाथ अब भी हैं खाली। जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा पेपर लीक मामले में अब तक पांच गिरफ्तारी हो चुकी है। तीन गिरफ्तारी रांची से हुई, वहीं दो गिरफ्तारी शुक्रवार को बिहार के भागलपुर और नवादा जिले से हुई है। भागलपुर से गिरफ्तार राहुल पीयूष और नवादा से गिरफ्तार युवक का नाम अभिषेक राज है। अब जो है एसआईटी पटना के राजीव कुमार की तलाश कर रही है। गिरफ्तारी के बाद हुई पूछताछ में एसआईटी को पता चला है कि अभिषेक और राहुल ने पटना के राजीव कुमार के साथ मिलकर पेपर लीक करने के लिए डेढ़ करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए थे। दोनों ने बैंक अकाउंट खोला, जिसमें उम्मीदवारों से लिए गए पैसे जमा कराए जा रहे थे। एसआईटी को अब राजीव की तलाश है। राजीव ने ही पेपर लीक की साजिश रची थी, उसके साथ अभिषेक और राहुल भी शामिल था। पूछताछ के दौरान राहुल पीयूष और अभिषेक राज ने बताया कि राजीव ऐसे उम्मीदवारों की तलाश करता था जो नौकरी के लिए मोटी रकम देने के लिए तैयार हो, लेकिन परीक्षा से पहले ही पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इससे उम्मीदवार सेट नहीं हो पाए और इन्हें पैसे भी नहीं मिले। जांच में यह भी पता चला कि अभिषेक ने ही पेपर की कॉपी जेएसएससी के ईमेल पर भेजा था। हेमंत सोरेन के Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र में शामिल होने पर हाईकोर्ट में सुनवाई अब 26 को। हेमंत सोरेन Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र में शामिल होंगे या नहीं, इस पर Jharkhand हाईकोर्ट में सोमवार को यानी कि 26 फरवरी को सुनवाई होगी। प्रवर्तन निदेशालय के विशेष अदालत से डबल झटका लगने के बाद हेमंत सोरेन ने Jharkhand हाईकोर्ट का रुख किया था। जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई के लिए 26 फरवरी की तारीख मुकर्रर की गई है। आप सबको बता दूं कि ईडी के विशेष अदालत ने हेमंत सोरेन की याचिका खारिज कर दी तो उनके वकील ने Jharkhand हाईकोर्ट में जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में याचिका दाखिल की। याचिका में कहा गया कि Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बजट सत्र में शामिल होने की अनुमति मिलनी चाहिए, यह उनका संवैधानिक अधिकार है। शुक्रवार को Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की इस याचिका पर जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई हुई। याचिकाकर्ता की दलील सुनने के बाद जस्टिस एस एन प्रसाद ने याचिका को सुनवाई के लिए स्वीकार भी कर लिया। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री की याचिका को सुनवाई के लिए स्वीकार करने के बाद हाईकोर्ट की ओर से प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी को अब नोटिस जारी किया गया है। Jharkhand हाईकोर्ट ने कहा है कि इस केस की सुनवाई अब 26 फरवरी को होगी। महाअधिवक्ता राजीव रंजन और सीनियर एडवोकेट पीयूष चित्रेश ने हाईकोर्ट में हेमंत सोरेन का पक्ष रखा। मौसम विभाग का Jharkhand के 15 जिलों के लिए अलर्ट, कई हिस्सों में बारिश और ओलावृष्टि 27 फरवरी तक का पूर्वानुमान। Jharkhand में एक बार फिर मौसम करवट लेता दिख रहा है। राज्य में शुक्रवार शाम से ही आकाश में आंशिक बादल छाए हुए हैं। मौसम अधिकारी सतीश चंद्र मंडल ने मौसम पूर्वानुमान में बताया है कि अफगानिस्तान के ऊपर पश्चिमी विक्षोभ बना हुआ है, जिसके पूर्व की ओर बढ़ने के आसार हैं। वहीं बंगाल की खाड़ी के ऊपर एंटी साइक्लोन आने वाले दिनों में मजबूत होगी। इन दोनों का असर Jharkhand में देखा जा सकता है।
वहीं आज 25 फरवरी को Jharkhand के ऊपर आंशिक बादल छाए रहेंगे, जबकि 26 और 27 फरवरी को राज्य में कमोबेश यही स्थिति रहेगी। मौसम वैज्ञानिक सतीश चंद्र मंडल ने बताया कि 25 फरवरी को राज्य के पश्चिमी और दक्षिणी हिस्सों में गर्जन के साथ बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग रांची ने येलो अलर्ट जारी करते हुए चेतावनी दी है कि 26 फरवरी और 27 फरवरी को राज्य के पश्चिमी, दक्षिणी तथा मध्य भाग में गर्जन, वज्रपात, हवा का तेज झोंका के साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है। मौसम अधिकारी सतीश चंद्र मंडल ने मौसम पूर्वानुमान में बताया है कि अफगानिस्तान के ऊपर पश्चिमी विक्षोभ बना हुआ है, जिसके पूर्व की ओर बढ़ने के आसार हैं। वहीं बंगाल की खाड़ी के ऊपर एंटी साइक्लोन आने वाले दिनों में मजबूत होगी। इन दोनों का असर Jharkhand में देखा जा सकता है। आप सबको बता दूं कि 26 फरवरी को राज्य के पश्चिमी, दक्षिणी और मध्य भागों में ओलावृष्टि होने का अनुमान जताया गया है। इसे लेकर मौसम विज्ञान केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। इन हिस्सों में ओलावृष्टि के साथ ही तेज हवाएं और थंडरिंग भी हो सकती है। इस दौरान पश्चिमी हिस्से में ओलावृष्टि की प्रबल संभावना है, जिसमें पलामू, latehar, गढ़वा, चतरा, lohardaga, gumla जिला शामिल है। वहीं 27 फरवरी को राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश होगी। इस दौरान राज्य भर में तेज हवाएं का असर देखा जा सकता है। यहां हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास चलेगी। इस दौरान थंडरिंग की भी संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र ने बताया कि 28 फरवरी से राज्य के मौसम साफ होगा। इसके साथ ही लोगों को गर्मी महसूस होने लगेगी। यदि तापमान की बात करें तो 27 फरवरी तक राज्य का औसतन तापमान 16 डिग्री और अधिकतम 27 डिग्री दर्ज किया जाएगा। godda गोमती नगर ट्रेन को सांसद ने दिखाई हरी झंडी, भागलपुर के लोगों को भी होगा फायदा। godda Gomti Nagar via Bhagalpur special train को शनिवार को godda स्टेशन से रवाना किया गया। सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, विधायक अमित मंडल सहित मालदा डिवीजन के डीआरएम विकास चौबे ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया। ट्रेन अपने निर्धारित समय चौदह बजकर दस मिनट पर godda स्टेशन से खुली। कार्यक्रम की शुरुआत डीआरएम ने सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे और विधायक अमित मंडल को गुलदस्ता देकर किया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने कहा कि godda गोमती नगर ट्रेन godda से खुलने वाली ग्यारहवीं ट्रेन है। अभी और भी दो ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई जाएगी। इसमें एक godda लोकमान्य टर्मिनल जो मुंबई तक जाएगी तथा दूसरी godda से हंसडिया होते हुए deveghar तक जाने वाली ट्रेन है। उन्होंने बताया कि 6 मार्च को वह स्वयं godda विधायक अमित मंडल और deveghar के विधायक नारायण दास के साथ deveghar मनोहरपुर हंसडिया रूट पर चलने वाली पहली ट्रेन से godda पहुंचेंगे। सांसद ने godda में ट्रेन के विस्तार का श्रेय पीएम नरेंद्र मोदी और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को दिया। सांसद ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने इस पिछड़े क्षेत्र में रेल का जाल बिछा दिया है। हंसडिया से godda तक रेल के विस्तार में तो राज्य सरकार ने पैसा दिया भी, लेकिन godda से महगामा तक रेल के विस्तार में केवल केंद्र सरकार का पैसा लगा। उन्होंने बताया कि godda से महगामा तक का टेंडर हो चुका है। godda में जल्द ही वॉशिंग पीट बनेगा। गोयलकेरा में नक्सली कैंप हुआ ध्वस्त, सामान हुआ बरामद।
पश्चिमी सिंहभूम जिले में नक्सल विरोधी अभियान में सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के मंसूबों पर एक बार फिर पानी फेर दिया। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोयलकेरा और टोंटो थाना क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा पूर्व में बनाए गए नक्सली कैंप को पुलिस ने ध्वस्त कर दिया है। जानकारी के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित गोयलकेरा और टोंटो थाना क्षेत्र के सीमावर्ती क्षेत्र के तिलाईबेड़ा और सारजमबुरु आसपास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा अस्थायी कैंप बनाया था, जिसमें पंद्रह नक्सलियों के रुकने की व्यवस्था की गई थी। पुलिस ने उस कैंप को ध्वस्त कर दिया है। कैंप में कुछ नक्सलियों द्वारा उपयोग की जाने वाली वस्तुएं और दैनिक उपयोग की सामग्री भी बरामद की गई है। आप सबको बता दूं कि कोल्हान जंगल में बड़े माओवादी नेता सक्रिय हैं, जिनकी तलाश में सुरक्षा बल के जवान लगातार अभियान चला रहे हैं। पीएम नरेंद्र मोदी एक मार्च को आएंगे धनबाद, सिंदरी हर्ल फैक्ट्री का करेंगे उद्घाटन, जनसभा भी होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक मार्च को धनबाद आएंगे। इसके लिए धनबाद जिला कार्यालय में धनबाद महानगर, धनबाद ग्रामीण और बोकारो जिला के प्रदेश कार्य समिति सदस्यों, जिला पदाधिकारियों और वरिष्ठ नेताओं की एक बैठक की गई, जिसकी अध्यक्षता धनबाद जिला ग्रामीण की अध्यक्ष घनश्याम ग्रोवर ने की। बैठक को संबोधित करते हुए धनबाद के सांसद पशुपतिनाथ सिंह ने कहा कि एक मार्च को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धनबाद आगमन सुनिश्चित हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जनसभा को संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्य का डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। पेंशन प्रपत्र में संशोधन का प्रस्ताव हुआ पारित। नए पेंशन के तहत सेवानिवृत्त कर्मचारी अब कर सकेंगे पेंशन का ऑनलाइन आवेदन। मंत्रिमंडल की बैठक में नए पेंशन योजना के तहत सेवानिवृत्त कर्मियों को पुरानी पेंशन प्रदान करने के लिए भरे जाने वाले पेंशन प्रपत्र के प्रारूप में संशोधन का प्रस्ताव पारित किया गया है। आप सबको बता दें कि राज्य सरकार ने 1 सितंबर 2022 से अपने राज्य कर्मियों के लिए नए पेंशन योजना को समाप्त कर पुरानी पेंशन बहाल किया है। सरकार के निर्णय के अनुसार पुरानी पेंशन योजना का लाभ उन कर्मचारियों को भी मिलेगा जो 1 सितंबर 2022 से पहले सेवानिवृत्त हो चुके हैं और पेंशन की अर्हता रखते हैं। ऐसे में राज्य में पुरानी पेंशन की अर्हता रखने वाले लगभग 2000 कर्मचारी सेवानिवृत्त के उपरांत पुरानी पेंशन का इंतजार कर रहे थे। इनमें से कुछ कर्मचारी सरकार की शर्तों के अनुसार नए पेंशन योजना में जमा सरकार का अंशदान एवं उसका लाभांश भी सरकारी मद में जमा कर चुके हैं, परंतु पेंशन पोर्टल पर आवेदन करने में कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। अब जो है अगले एक से दो महीने में सेवानिवृत्त कर्मियों को पेंशन मिलना प्रारंभ हो जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की रिहाई को लेकर हर गांव से शहर तक न्याय पद यात्रा निकाल लोगों को किया जाएगा जागरूक। पूर्व मुख्यमंत्री सह jmm के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन के समर्थन में चक्रधरपुर विधानसभा स्तरीय एक आवश्यक तैयारी बैठक शनिवार को विधायक आवास में झामुमो जिला अध्यक्ष सह विधायक सुखराव उरांव की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। झारखंड मुक्ति मोर्चा केंद्रीय समिति और जिला समिति के निर्देशानुसार झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन की रिहाई को लेकर हर गांव पंचायत से लेकर प्रखंड और नगर में न्याय पद निकालने का निर्णय लिया गया। इसमें हेमंत सोरेन की उपलब्धियां को और उन्हें जिस प्रकार से भाजपा के इशारे पर गलत आरोप लगाकर जेल भेजा गया उसे बताने का काम किया जाएगा। साथ ही आगामी 27 फरवरी को केंद्रीय समिति द्वारा पश्चिमी सिंहभूम जिला के बापू वाटिका रांची से सामूहिक उपवास कार्यक्रम मिला है, जिसको लेकर रणनीति बनाई गई कि उक्त उपवास कार्यक्रम में चक्रधरपुर विधानसभा क्षेत्र से ज्यादा से ज्यादा संख्या कार्यकर्ता रांची पहुंचेंगे। बैठक को संबोधित करते हुए जिला अध्यक्ष सुखराव उरांव ने कहा कि Jharkhand के आदिवासी, मूलवासी और झारखंडी जनमानस अब भाजपा के चाल, चरित्र, कथनी और करनी को समझ चुकी है। हमारे लोकप्रिय नेता को विपक्षी पार्टी भाजपा के द्वारा एक षड्यंत्र के तहत प्रताड़ित किया जा रहा है और सोची समझी साजिश के तहत फंसाया गया है। इसी को लेकर आज पार्टी संगठन और सामाजिक संगठनों के लोग पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के समर्थन और रिहाई के लिए पूजा पाठ, प्रार्थना, दुआ अपने अपने स्तर से किया जा रहा है। Jharkhand के cm champai Soren ने सरायकेला को 334 करोड़ का दिया तोहफा, bjp पर साधा निशाना। cm champai Soren ने Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के टाउन हॉल में आयोजित कार्यक्रम में करीब 334 करोड़ रुपए की लागत से राज्य संपोषित 220 विकास योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि अगले तीन माह में 9 लाख परिवारों को आबुआ आवास का लाभ दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पहले चरण में 2 लाख परिवारों को आबुआ आवास दिया जा रहा है। उन्होंने bjp पर निशाना साधते हुए कहा कि पूर्व सीएम ने सरायकेला के विकास को लेकर एक ईंट भी रखने का काम नहीं किया। उन्होंने कहा कि सत्ता पर सर्वाधिक समय तक रहने के बाद भी उसने अपेक्षित विकास नहीं किया। cm champai Soren ने कहा कि सरायकेला का सौंदर्यीकरण किया जाएगा। ऐतिहासिक छऊ कला के साथ साथ कलाकारों का इतिहास आने वाले पीढ़ी भी जानेगी। उन्होंने 334 करोड़ 12 लाख की लागत से 220 योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन किया। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा कि सरायकेला में पांच पार्कों का निर्माण भी किया जाएगा। आदिवासी आर्थिक स्थल के तर्ज पर मूलवासियों के धार्मिक स्थलों का भी विकास किया जाएगा। Jharkhand में पीएम नरेंद्र मोदी 26 फरवरी को का करेंगे ऑनलाइन उद्घाटन, 43 करोड़ रुपए हुए हैं खर्च।
बरूडी आरओबी।
Jharkhand के सरायकेला खरसावां मुख्य मार्ग पर में बने रेलवे ओवरब्रिज का 26 फरवरी को विधिवत उद्घाटन करेंगे।
बरूडी में
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई दिल्ली से इस रेलवे ओवरब्रिज समेत विभिन्न योजनाओं का ऑनलाइन उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। रेलवे की ओर से इसकी तैयारी की जा रही है। 927 मीटर लंबी इस रेलवे ओवरब्रिज के निर्माण पर करीब 43 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। जानकारी के अनुसार आरओबी के पास भी कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा।
बरूडी में
उद्घाटन कार्यक्रम करीब साढ़े दस बजे से शुरू होगा।
बरूडी में
फाटक को बंद कर इस आरओबी पर आवागमन भी शुरू हो गया है। आप सबको बता दूं कि खरसावां सरायकेला मुख्य पथ पर रेलवे फाटक के पास रेलवे ओवरब्रिज बन जाने से खरसावां कुचाई से सरायकेला तक का सफर आसान हो गया है।
बरूडी में।
फाटक में अक्सर लगने वाले जाम से लोगों को मुक्ति भी मिल गई है।
आज होगा साइक्लोथॉन इवेंट, सैकड़ों प्रतिभागी लेंगे भाग। फेक न्यूज और डीप फेक के दुष्प्रभाव से अवेयरनेस लाना है उद्देश्य, विजेताओं को मिलेंगे पुरस्कार। राजधानी रांची में आज साइक्लोथॉन 2024 आयोजित किया गया है। यह साइक्लोथॉन दो कैटेगरी में होगा। पहली कैटेगरी 25 किलोमीटर की होगी, वहीं दूसरी कैटेगरी 50 किलोमीटर की होगी। इस इवेंट में लगभग 100 प्रतिभागी हिस्सा लेंगे। इस आयोजन का उद्देश्य फेक न्यूज और डीप फेक के दुष्प्रभाव से अवेयरनेस लाना है। वहीं लो, वहीं लोगों का ध्यान भ्रामक सूचनाओं के खतरों को महसूस कराना और उन्हें तथ्यात्मक जांच के महत्व को भी समझाने में मदद करना है। कार्यक्रम का आयोजन साइबर पीस और रांची बाईसाइकिल मेयर की ओर से किया जा रहा है। इस साइबर पीस रांची साइक्लोथॉन 2024 के मुख्य अतिथि के तौर पर रांची के सांसद संजय सेठ उपस्थित रहेंगे। साइक्लोथॉन की शुरुआत मोरहाबादी स्थित स्टेट गेस्ट हाउस से होगी। साइक्लोथॉन सुबह साढ़े पाँच बजे से शुरू होगा और यह साढ़े सात बजे तक समाप्त होगा। दोनों ही कैटेगरी के प्रतिभागी अपनी अपनी दूरी तय कर वृंदावन बैंक्वेट हॉल मोरहाबादी पहुंचेंगे। विजेताओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा। आयोजक की ओर से बताया गया साइबर अवेयरनेस तो इस इवेंट का उद्देश्य है ही, साथ ही हमारी कोशिश है कि लोगों को अपने जीवन शैली में साइकिलिंग को सक्रिय रूप से शामिल करने के लिए प्रेरित करना। Jharkhand के gumla में सड़क हादसा, बाइक सवार दो युवकों की हुई मौत, एक की हालत नाजुक, तेज रफ्तार ने ली जान। Jharkhand के gumla जिले के टोटो पेट्रोल पंप के समीप सड़क हादसे में दो युवकों की मौत हो गई, जबकि एक युवक की हालत नाजुक है। यह सभी युवक एक ही बाइक पर सवार थे और एक समारोह में भाग लेकर घर लौट रहे थे। इसी दौरान एक वाहन से टक्कर हो जाने के कारण ये सड़क हादसे के शिकार हो गए। बताया जा रहा है कि बाइक की रफ्तार काफी अधिक थी। हादसे के बाद गाँव में शोक की लहर है, परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इधर gumla पुलिस को सूचना मिलने पर एएसआई बीरबल पांडे दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों शवों को टेम्पो के माध्यम से सदर अस्पताल gumla भिजवाया। घायल को भी सदर अस्पताल gumla भिजवाया गया। शनिवार की सुबह एएसआई मुनेश तिवारी ने सदर अस्पताल पहुंचकर दोनों शवों को पंचनामा कर शवों को पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। Jharkhand के आदिवासी महाकुंभ में लाखों लोगों ने लगाई आस्था की डुबकी। Jharkhand का आदिवासी महाकुंभ यानी कि राजमहल में आयोजित राजकीय माघी पूर्णिमा मेला के पहले दिन यानी कि शनिवार की सुबह से ही श्रद्धालुओं का जत्था गंगा स्नान एवं पूजन के लिए गंगा तट पहुंचा। लाखों की संख्या में आदिवासी और गैर आदिवासी श्रद्धालुओं ने आस्था की डुबकी भी लगाई। माघ मास की पूर्णिमा पर Jharkhand के एकमात्र राजमहल के उत्तर वाहिनी गंगा तट पर लगने वाले माघी मेला कई मायनों में खास है। यह मेला आदिवासी एवं गैर आदिवासी समाज के सांझी संस्कृति का एक अद्भुत मिसाल पेश करता है। गंगा तट पर आदिवासियों का जुटान इतने बड़ी संख्या में राजमहल में ही होता है, इसलिए इसे आदिवासियों का महाकुंभ भी कहा जाता है। जिला प्रशासन की ओर से भी प्रचार प्रसार बैनर में राज्य की माघी पूर्णिमा मेला यानी कि Jharkhand आदिवासी महाकुंभ अंकित है। यहाँ विभिन्न समाज एवं सपाहोड़ आदिवासी समाज के श्रद्धालु अपने अपने धर्मगुरुओं के साथ अनुशासनिक तरीके से अपने अखाड़ा से निकलकर गंगा स्नान और गंगा पूजा एवं घंटों सूर्य उपासना के उपरांत लोटा में जल लेकर भींगे वस्त्र में ही अखाड़ा पहुंचते हैं, जहां इष्ट देवता और अन्य देवताओं की आराधना की जाती है। अखाड़ा में सफा होड़ आदिवासी तुलसी का पेड़ रखकर एवं त्रिशूल गाड़ कर ओम के उच्चारण के साथ पूजा अर्चना करते हैं। वहीं पूजन के उपरांत लोटा के जल को श्रद्धालु अपने अपने घर भी ले जाते हैं। गुरु बाबा पूजन प्रणाली के दौरान बेंत की लकड़ी यानी कि छड़ी का विशेष उपयोग करते हैं। deveghar के बाबा मंदिर में माघी पूर्णिमा पर उमड़े श्रद्धालु, एक लाख से अधिक लोगों ने किया जलार्पण। शनिवार को माघ मास की पूर्णिमा तिथि पर बाबा वैद्यनाथ मंदिर में सुबह से ही श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। पूजा अर्चना करने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ मंदिर परिसर में देखी गई। लगभग एक लाख श्रद्धालुओं ने बाबा मंदिर में पूजा अर्चना की। वहीं शीघ्र दर्शनम की कतार में लंबी लाइन भी देखी गई। माघी पूर्णिमा के अवसर पर श्रद्धालु गंगा स्नान कर बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण किया। बाबा मंदिर के स्टेट पुरोहित श्रीनाथ महाजन ने बताया कि आज के दिन किया गया अनुष्ठान कभी बेकार नहीं होता। माघी पूर्णिमा के दिन जो श्रद्धालु बाबा बैद्यनाथ मंदिर में गंगा जल से बाबा भोलेनाथ का जलाभिषेक करते हैं, उन्हें मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। उड़ीसा से साठ श्रद्धालुओं को लेकर अयोध्या जा रही बस Jharkhand में दुर्घटनाग्रस्त। पूर्वी सिंहभूम के गालूडीह के पास सालबनी में हाईवे पर पहले से खड़े एक टेलर शनिवार यानी कि 24 फरवरी की सुबह यात्री बस टकरा गई। बस ओडिशा के जाजपुर से अयोध्या जा रही थी। बस में महिला एवं बच्चों समेत 60 लोग सवार थे। सभी उत्तर प्रदेश के अयोध्या में भगवान श्री राम के दर्शन के लिए जा रहे थे। सुबह सुबह हुई इस दुर्घटना में छह लोग घायल हो गए। घायलों का इलाज घाटशिला अनुमंडल अस्पताल में कराया गया। दुर्घटना की वजह से बस का अगला हिस्सा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। बाद में एक दूसरे बस की व्यवस्था की गई और उसमें सभी लोगों को जमशेदपुर की ओर रवाना किया गया। इधर जो है सूचना पाकर गालूडीह की पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल भिजवाया। दुर्घटना के बाद घटना स्थल पर चीख पुकार मच गई थी। बताया जा रहा है कि बस के चालक को झपकी आ गई, जिसकी वजह से दुर्घटना हुई।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।